आज की वीडियो में हम करने वाले हैं कुछ नया ध्मान जो होगा बहुत ही जादा थमाकेदार फ्रेंस आज की वीडियो में हम इस टील को जलाने वाले हैं तो हम देखते हैं कैसा होगा रिख्षन इसका और क्या क्या हो सकता इसके साथ और नय एक्सपेरिमेंट ये चीज आपको अकेले में अन्यतक едए घर पर करने की कोशिश नहीं करनी हैं तो आपको से चोट लग सकती और उस से जल भी सकते हैं तो ये बहुत ही शावधानी के साथ किया जाता किआए तो फेत्धर आप हमारी चैनल पे नए हैं तो प्लीज आप तुमारे चैनल को स्स्क्राइ तो區इंस हम लोक टाइम नाबेश्ट करते हैं हम लोग बाथ करते हैं ऍस टील के बारे में इस टील को हम लोग चलाने माले हैं तो चलिए हम लोग वीडियो नहीं है इस चीज में आप एकבר लगा देंगे तो आप इस आओ को कभी भी बुजा नहीं सकते हैं क्योंकि सचाई तो यही है friend इसमें आग लगाने के बाद अगर यह थोड़ी सी भी हवा पागी तो आप इसको बुजा नहीं सकते हैं क्योंकि यह भैया होता है बहुत ही जादा खतरनाक यह कितना जादा जौलंसील होता है वो हम लोग देख लेते हैं So friends हम लोग पहले इसको cut करके छोटा करने वाले हैं तो चलिए हम फटा फट इसको cut कर लेते हैं क्योंकि इतने बड़े object में आग लगाना कुछ इतना नहीं होगा क्योंकि ये बहुत ही जादा फ्यानक चलने वाला तो चलिए फ्रेंस इसको करते हैं छोटा और देखते हैं क्या होता है रियक्षन तो फ्रेंस आप लोग देखें इस टी लूर को हमने एक हैंडल से कवर कर रहा है जिस हैंडल में भईया हम लोग लगाते हैं फॉन क्योंकि ये भईया बहुत ही चलता है शतरणार तो हम लोग दिखाते हैं क्या होता है इसका नया थमाका ये देखें फ्रेंस अब ये थोड़ी सी भी हवाप आ गई अब आग देखेंगे अगर अंधेरा करें तो वहीं ये बहुत ही खतरनाग जलेगा आप लोग देख सकते हैं इसको आप गुझा नहीं सकते आप जितनी ही हवा करें ये उतना ही तेज चलता जाएगा खूंप के भी नहीं घुझा सकते एक लिश पानी से भी ये बहुत मुस्किल से घुझता है तो आप लोग देख सकते हैं मतलब कितना इसाथा फतरनाग होने वाला है सो फ्रेंस हम लोग चलिए देखते हैं इसका करते हैं इस जोआ है कि ये देखें प्रेंस